तेरे मंजिल, तेरे अंदर, तेरे रासते, तेरे किस्मत, तेरे हाथों चुन लें अपना सफर सफर तेरा हुनर हुनर, तेरी कदर कदर, तेरा हुनर हुनर, तेरी कदर कदर Hi guys, आज का हमारा टॉपिक है Vernier Caliper Vernier Caliper एक ऐसा majoring instrument है जिससे हम mm के 20 हिसे तक या 0.05 mm तक easily major कर सकते हैं आज के lecture में हम पढ़ें कि Vernier Caliper से readings कैसे लेते हैं पहले हम देखते हैं Vernier Scale में कौन-कौन से parts होते हैं इसमें होते हैं man jazz जिससे हम outer diameter major करते हैं या outer dimensions किसी भी object के और small jazz जिससे हम inner dimensions major करते हैं तो और इसमें man scale और Vernier Scale तो man jazz से major करने के लिए जिस भी object के हमें dimensions चाहिए होगी तो उस object को हम perfectly या tightly grip करते हैं man jazz से उसके बाद हम reading लेते हैं readings में समसे पहले हम man scale की reading लेंगे उसके बाद Vernier की man scale पे reading कैसे आएगी Vernier Scale पे जो 0 दिया हुआ है उसके left तक यानि कि उसकी बाई जानिब जो भी reading हमें आएगी वो हमें note करनी है यहां पे reading हमें मिल रही है 2.1 cm फिर हमें Vernier की reading लेनी है Vernier पे जो divisions दिये हुए है और man scale पे जो divisions दिये हुए है यहां पे perfectly coincide हो रहे हो यहां पे हमें एक straight line अजर आएगी वहां तक लेंगी हम Vernier की reading यहां पे हमें आएगी 2.2 उसके बैद हम इस Vernier की reading को centimeters में convert करेंगी उसके लिए हमें सबसे पहले 10 से divide करना होगा जो कि number of divisions on Vernier है फिर 0.1 से multiply करना है उससे हमें Vernier की reading centimeters में convert हो जाएगी तो हमें मिल रही है यहां पे 0.022 centimeters Vernier की reading फिर हम इन दोनों readings यानि की man scale और Vernier scale की readings को add up करते हैं तो वहां से हमें outer diameter मिल जाएगा अब small jars से inner diameter कैसे major करते हैं वो देखेंगे उसके लिए हम small jars को expand करते हैं ताकि वो दोनों edges को touch करें उसके बैद हम readings लेते हैं पहले man scale की readings वो हमें यहां पे आ रही है 7.5 centimeters उसके बायद Vernier की readings वो आ रही है 6.4 फिर Vernier की readings को convert करने के बाद उन दोनों readings को add up करते हैं तो वो हमें यहां पे देगा inner diameter Vernier से हम depth भी major करते हैं उसके लिए एक rod दी हुई होती है जिसको हम extend करते हैं जितनी भी हमने depth major करनी हो rod को extend करने के साथ साथ man jazz के बीच space create होती है जो के बराबर होती है जितनी भी हमने depth major की है यहां पे हम cross check भी कर सकते हैं as you can see it's exactly the same फिर हम readings लेते हैं पहले जैसे कि हमने इसे पहले ली पहले man skill की फिर vernier की फिर उन दोनों readings को add up करके हमें यहां पे depth मिल जाएगी झाल झाल